वीके नियूज उत्तरपरदेश उत्तराखंड सचका सार्थी नमस्कार स्वागत है अपका वीके नियूज में लव जिहाद, लेंड जिहाद, ठूक जिहाद, धर्मांतरन, शादी का जहासा देना तो कभी सड़कों पर जबरन मजार बना लेना कभी जिहाद के नाम पर गला रेत देना तो कभी अल्ला हुआ अकबर के नारे लगाते हुए तलवारे चला देना इन सब का मतलब समझ रहे हैं आप ये एक सू नियोजिस साजिश का हिस्सा है एक ऐसी साजिश जिसने भारत कोई नहीं पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले रखा है और ये बात इस बार हम नहीं कह रहे हैं ये बात एक बड़े मुस्लिम नेता ने खुद कबूली है यकीन ना हो तो एक-एक शब्दों को जान से सुन लीजिए मैं प्यदाई वन्यों गुआ हुआ हाあ यॉध्या जो आद फैरा बाद है, जो जिस पाज है यॉध्या काया पार मेरी दद्यान वहीं की मेरा घर है तो जो एक मिशन आपके खिलाब चला आए हिंदों के खिलाब चला है लफ्जिहाद हो, जिहाद हो किताबी शक्ल में हो आपको बन्राम करने के लिए आपको कमजोर करने के लिए जितनी भी फंडिंग हो रही है जितना भी किताबे लिखी जा रही है या आपके खिलाफ लफ जिहाद हो रहा है आपकी लड़कियों को मुसल्मान बनाया जा रहा है हिंदुों को पैसे दे कर मुसल्मान की बनाया जा रहा है ये वो जिहाद है कि एक मुसल्मान को गर मुसल्मान को अगर हिंदु मनाता है तो उसका जन्नत में घर पक्का हो जाता है ये मुसल्मान इस नियक से गर मुसल्मानों को जहसा दे कर थसा कर मुसल्मान इसलिए बनाते हैं वो अपना जन्नत में घर पका करने की कोशिश करते हैं जो की खलत है इनका वहम है और वो उस जिसको वो रसूल मानते हैं महम्मत का ये बनाया हुआ शर्यंत है सुना अपने गौर से एक एक शब्दों को सुना अपने जनाब ने जुबान से कट्रपंतियों जिहादियों के मुँपर करारा तमाचा जड़ा है किसी हिंदू नेता ने अगर ये बात कही होती तो मौलिवियों की जमाज सडकों पर उतर चुकी होती लिबरल्स टुटर पर हला मचा रहे होते विद्वा विलाप शुरू हो चुका होता, फत्वा भी जारी हो गया होता पर इस बार ये बात अपनी सुबान से एक मुस्लिम नेता ने कही है मिट्स तो तब भी लगी है और इसका गला काटने के लिए फत्वे भी जारी होने लगे है ये गुस्सा इसलिए भी है क्योंकि इस साजिश की पोल अपने नहीं खोली है और सबूतों के साथ आपको बता दे कि ये वसीम रिजबी हैं, यूपी में रहते हैं, अयुध्या में पैदा हुए हैं इस किताब के मौके पर वसीम रिजबी ने वे सारी साजिशों का परदाफाश किया है कि कैसे इसलाम के नाम पर जिहाद फैलाया चा रहा है यह पूरे दुनिया में आप कैसे ये समझे आप क्यों नहीं मानते कि 1400 साल पहले पैदा हुआ मजबाश दुनिया की दूसरी आबाद ही कैसे बन गया आप सोची ना क्यों उसमें एक साजिश है वो साजिश के तहर जो काम किया जाता है वो बहुत तेजी से अपकी जोगों को मदूर बना ये सवाल सवाल जायज है कि मातर 1400 साल पहले मातर सोचिए आप कि सिर्फ 1400 साल पहले बना एक मजब कैसे दुनिया की सबसे बड़ी दूसरी आबादी बन गया कैसे दुनिया भर में 57 इसलामिक देश बन चुके हैं जबकि हिंदू राष्ट्र एक भी नहीं यहुदियों का सिर्फ एक ही राष्ट्र है और वो भी संघर्ष कर रहा है यहां तक कि किसी भी धर्म के लिए कोई राष्ट्र ही नहीं है और मुस्लिम देश 57 है ऐसे मैं वसीम के सवाल बता रहे हैं कि यह एक सू नियोजिस साजिश का हिस्सा है तो सवाल यह कि क्या वाकई इसलाम एक साजिश है बड़े-बड़े मजभी, मौलवियों और आलिमों को इसका जवाब अब देना चाहिए इस वीडियों में बसतना ही देश और दुने के तमाम बड़े खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहे हैं वीके नियूस के साथ नमस्कार ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला 24 पाई 7 डिजिटल नियूस चानल वीके नूस राष्टर के नाव